Class ten maths NCERT exercise 3.1 question number four, which of the following pairs of linear equations are consistent और इनकंसिस्टेंट। तो कौन से पेयर लीनियर इक्वेशन के कंसिस्टेंट है, कौन से नहीं है, एक तो आपको ये बताना है। अगर कंसिस्टेंट है ऑब्टेन द सोल्यूशन ग्राफिकली, तो ग्राफ बना के इसके सोल्यूशन निकालो। भाई सीधी सी बात है, अगर इक्वेशन हमारी कंसिस्टेंट होगी तभी तो सोल्यूशन निकलेगा। भाई सोल्यूशन का मतलब क्या है कि एक्स और वाई की ऐसी वैल्यू जो दोनों ही इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दे, या ग्राफ के हिसाब से बात करें तो ऐसा पॉइंट हमको मिल जाए ग्राफ पे जो कि दोनों लाइन पे आता हो, तो वो कैसे हो सकता है। एक तो आपके इंटरसेक्शन वाले केस में होगा, जैसे मान लो दो लाइन इंटरसेक्ट कर रही हैं, कट कर रही हैं, तो उस केस में आपको ये जो पॉइंट मिलेगा ये दोनों लाइन पे होगा, यानी ये वाली लाइन पे भी ये पॉइंट है और ये वाली जो लाइन है इस पे भी ये पॉइंट है, तो कॉमन पॉइंट दोनों लाइन के हमको मिल गया, वही सोल्यूशन होता है। या फिर लाइन आपकी कैसी हो, कोइंसिडेंट हो, यानी एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन हो आपकी, तो एक लाइन पे जो भी पॉइंट होंगे वो सारे के सारे दूसरे लाइन पे होंगे, क्योंकि दोनों लाइन एक के ऊपर एक है, तो सारे पॉइंट एक, दोनों के एक के ऊपर एक होंगे, यानी कॉमन होंगे। तो लाइंस हमारी इंटरसेक्टिंग या कोइंसिडेंट होती हैं तभी इक्वेशन हमारी कंसिस्टेंट होती है। और इनकंसिस्टेंट के केस में क्या होता है कि लाइन हमारी पैरेलल होती है। अब पैरेलल लाइन है तो कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं होगा जो दोनों में कॉमन होगा, क्योंकि दोनों लाइन एक दूसरे को कहीं ना टच कर रही हैं ना कट कर रही हैं, दोनों में अलग अलग पॉइंट होंगे, तो इनके कोई भी सोल्यूशन नहीं होंगे। तो सोल्यूशन हम तभी निकाल पाएंगे जब इक्वेशन हमारी कंसिस्टेंट होगी, यानी लाइन या तो इंटरसेक्टिंग होगी या कोइंसिडेंट होगी, एक के ऊपर एक होगी। तो चलिए ये चीज़ कर लेते हैं। फर्स्ट वाले पार्ट की बात कर लें, x plus y equal to five और two x plus two y equal to ten. तो सबसे पहले इन इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म में हम लिखेंगे, x plus y minus five equal to zero. देखो ये स्टेप इंपॉर्टेंट है, अक्सर लोग डायरेक्ट कर देते हैं, लेकिन उस केस में जब c की वैल्यू रखोगे तो सही वैल्यू आप पुट नहीं कर पाओगे, क्योंकि यहाँ से अक्सर लोग c की वैल्यू फाइव पुट कर देते हैं, फाइव नहीं होगी, माइनस फाइव होगी। तो इक्वेशन को आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाना पड़ेगा। और दूसरी हमारी है two x plus two y minus ten equal to zero. अब रेशियोज निकाल लो, a one by a two क्या हो जाएगा one by two, b one by b two भी आपका वन बाई टू, और c one by c two क्या होगा minus five upon minus ten, तो माइनस से माइनस चला गया, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो वन बाई टू आ गया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, a one by a two equal b one by b two equal to c one by c two, तो तीनों रेशियोज इक्वल हैं, और रेशियोज इक्वल होते हैं तो लाइन कैसी होती है, कोइंसिडेंट होती है, एक के ऊपर एक होती है। Therefore lines are coincident, hence equations are consistent. तो इसीलिए इक्वेशन कैसी होगी, कंसिस्टेंट होगी। अच्छा, यहाँ पर जो इक्वेशंस है ना, इनका नाम दे देना। कहने का मतलब ये है कि आपकी ये फर्स्ट इक्वेशन है और ये आपकी सेकेंड इक्वेशन है। अब ग्राफ प्लॉट करने के लिए दो सोल्यूशंस चाहिए होंगे दोनों इक्वेशंस के, तो आप लिखोगे two solutions of equation first and second are, क्या करेंगे हम, टेबल बनाएंगे। यहाँ पर x लिखेंगे, अब y की वैल्यू निकालो, जो हमारी ये पहली इक्वेशन थी, इससे यहाँ से y क्या आ जाएगा, x उधर चला जाएगा तो फाइव माइनस एक्स आ जाएगा, y equal five minus x. अब x की वैल्यू हम कुछ भी मान सकते हैं, फिर इक्वेशन में पुट करेंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी। तो x की वैल्यू चलो पहली बार हम जीरो रख देते हैं, तो यहाँ पर y equal to five minus x, यहाँ पर x की जगह जीरो रखोगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, फाइव आएगी, तो y हमारा फाइव आ गया।
अब एक बार चलो हम यहाँ पर फोर रख देते हैं, तो यहाँ पर y की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव माइनस फोर आपका वन आ जाएगी। यानी अपने से कुछ भी मान सकते हो। कुछ लोग ऐसा करते हैं ना कि एक बार x की वैल्यू जीरो रख देते हैं, एक बार y की वैल्यू जीरो रख देते हैं, क्योंकि एक वैल्यू अपने से हमको रखनी है, दूसरी जो वैल्यू है वो इक्वेशन से निकल आएगी। X की वैल्यू अपने से मानोगे, इक्वेशन में पुट करोगे तो y की वैल्यू निकल आएगी। Y की वैल्यू अपनी मर्जी से कुछ भी मान लो, इक्वेशन में पुट करोगे x की वैल्यू आ जाएगी। किसी एक को अपने से मानना है, दूसरा अपने आप इक्वेशन से निकलेगा। तो वैल्यू कुछ भी मान सकते हो, बस एक बात का हमको ध्यान रखना पड़ता है कि x और y की वैल्यू में कोई भी फ्रैक्शन ना आए, क्योंकि फ्रैक्शन को प्लॉट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब दूसरा टेबल बनाएंगे दूसरी इक्वेशन के लिए, यहाँ पर x लिखेंगे, y का रिलेशन निकाल लेंगे। ये वाली इक्वेशन को थोड़ा सा सॉल्व करो तो टू वाई आपका टेन और टू एक्स उधर जाके माइनस टू एक्स हो जाएगा, ये टू जाके इधर डिवाइड होगा तो यहाँ आ जाएगा, तो y equal ten minus two x upon two. अब यहाँ पर x की वैल्यू चलो टू रख देते हैं, कुछ भी रख सकते हो अपने से। तो y वाली रिलेशन के अंदर x की वैल्यू पुट कर दो, टू टू ज़ा फोर, टेन माइनस फोर आपका सिक्स होगा, सिक्स बाई टू आपका थ्री आ गया। एक बार चलो फाइव रख देते हैं, तो टू फाइव ज़ा टेन, टेन माइनस टेन आपका जीरो होता है, तो ये y आपका जीरो आ गया। बस x की वैल्यू अपने मानना है और नीचे जो y का रिलेशन दिया है उसके अंदर x की वैल्यू पुट करके y की वैल्यू आ गई। अब दोनों इक्वेशन के दो दो पॉइंट्स हमको मिल गए हैं, इसकी मदद से हम ग्राफ प्लॉट कर लेते हैं। तो पहली इक्वेशन के लिए जो हमारे पॉइंट्स आए थे वो कौन कौन से आए थे, जीरो कॉमा फाइव और फोर कॉमा वन, ये दो कोऑर्डिनेट्स आए थे। तो जीरो कॉमा फाइव, एक्स पे जीरो चलना है, वाई पे फाइव चलना है, तो ये हमारा पॉइंट मिल गया, ये हमारा जीरो कॉमा फाइव है। और फोर कॉमा वन, एक्स पे फोर चलना है, वाई पे वन चलना है, तो ये हमारा मिल गया फोर कॉमा वन। अब इन दोनों पॉइंट को हमको ज्वाइन कर देना है। दूसरी इक्वेशन से कोऑर्डिनेट क्या आए थे, टू कॉमा थ्री आया था और एक फाइव कॉमा जीरो आया था। तो टू कॉमा थ्री, एक्स पे टू चलो और वाई पे थ्री, ये पॉइंट हमारा मिल गया टू कॉमा थ्री और फाइव कॉमा जीरो, यानी एक्स पे फाइव चलो वाई पे कुछ ना चलो, ये मिल गया हमारा फाइव कॉमा जीरो। अब देख रहे हो जो पहली अभी लाइन हमने बनाई थी उसी के ऊपर ये दोनों पॉइंट आए, टू कॉमा थ्री और फाइव कॉमा जीरो, ये किसमें आए, यही लाइन जो हमने ड्रॉ की है। इसका मतलब इन दोनों को ज्वाइन करोगे तो जो लाइन मिलेगी वो पहली वाली इक्वेशन से बनने वाली लाइन के ठीक ऊपर ही होगी, यानी दोनों लाइन कैसी है, कोइंसिडेंट है, एक के ऊपर एक है। तो ऐसे केस में आपको दो बार बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब ड्रॉ करोगे तो वो दिखेगी एक ही। बस इसी लाइन पे आपको एक तरफ एक इक्वेशन लिख देनी है, दूसरी तरफ दूसरी इक्वेशन लिख देनी है, तो इससे पता चल जाएगा कि हाँ दोनों लाइन एक के ऊपर एक ही हैं। देखने से हमको आइडिया नहीं लग रहा, लेकिन दोनों लाइन प्रेजेंट है। अब यहाँ पर आप लाइन की इक्वेशन लिख दो, x plus y minus five equal to zero, two x plus two y minus ten equal to zero. ये दोनों इक्वेशन को लाइन पे सेट कर देंगे। तो इस लाइन को थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं ताकि इक्वेशन हम यहाँ पर लिख के दिखा सकें। तो एक इक्वेशन हम यहाँ पर सेट कर देते हैं और दूसरी इक्वेशन को यहाँ पर ये हमने सेट कर दिया। अब इसके सोल्यूशन हमको बताने थे ग्राफ बना के, तो सोल्यूशन क्या होगा। देखो लाइंस अगर कोइंसिडेंट होती हैं, एक के ऊपर एक होती हैं, तो एक लाइन पे जो भी पॉइंट्स होंगे दूसरे लाइन पे भी वही पॉइंट होंगे, यानी ऐसे इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशंस हमको मिल जाएंगे। तो बस यही आंसर है, लाइंस अगर कोइंसिडेंट है तो सोल्यूशन आपके इनफाइनाइट होते हैं।
अब इस ग्राफ के नीचे आप लिख दोगे there are infinitely many solutions. अब ये चीज़ हम डायरेक्टली यहाँ से भी बता सकते थे क्योंकि लाइंस हमारी कोइंसिडेंट है, एक के ऊपर एक है, तो अगर लाइंस कोइंसिडेंट होती हैं तो उस केस में इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस आते हैं। कोई स्पेसिफिक एक सोल्यूशन नहीं होता है कि एक्स की वैल्यू ये आ गई, वाई की वैल्यू आ गई, बहुत सारे हो सकते हैं। लेकिन हमको ग्राफ बनाना था तो इसलिए हमने बना दिया। फर्स्ट पार्ट हो गया। अब इसका सेकंड वाला पार्ट देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में इक्वेशन को लिखेंगे। ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन हो गई, ये हमारी सेकेंड इक्वेशन हो गई। अब रेशियोज निकाल लेते हैं। A one by A two one by three आएगा, B one by B two minus one upon minus three, तो ये माइनस माइनस चला गया तो वन बाई थ्री बचा। C one by C two आपका minus eight by minus sixteen आएगा, माइनस माइनस चला गया, एट वन ज़ार एट, एट टू ज़ार सिक्सटीन, लोएस्ट फॉर्म में लाएंगे तो वन बाई टू आ जाएगा। Here A one by A two equal to B one by B two which is not equal to C one by C two. और ये कंडीशन किसकी होती है? पैरेलल की कंडीशन होती है। Therefore lines are parallel, hence the equations are inconsistent. तो इक्वेशन कैसी है? इनकंसिस्टेंट। और इनकंसिस्टेंट केस में हम ग्राफ प्लॉट कर नहीं सकते, कोई सोल्यूशन ही नहीं आएगा। थर्ड वाला पार्ट कर लेते हैं। ये ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म में है। पहली इक्वेशन हमारी ये हो गई, दूसरी इक्वेशन ये हो गई। रेशियोज निकाल लेते हैं। A one by A two आपका वन बाई टू आएगा, B one by B two आपका माइनस वन बाई टू आएगा, C one by C two minus six upon minus four, minus minus चला गया, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, थ्री बाई टू आ गया। अब यहाँ से देख सकते हो A one by A two बराबर नहीं है B one by B two के। ऐसा कब होता है? जब लाइंस इंटरसेक्टिंग होती हैं। Therefore lines are intersecting at a point, ये कह सकते हैं किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है। इंटरसेक्टिंग है तो इक्वेशन कैसी होगी? कंसिस्टेंट होगी। Hence equations are consistent. अब इक्वेशन हमारी कंसिस्टेंट हो गई तो फिर हमको ग्राफ प्लॉट करके सोल्यूशन निकालना है। उसके लिए दोनों इक्वेशन के दो दो सोल्यूशंस हम निकालेंगे। Two solutions of equation first and second are, यहाँ पर एक्स लिख देंगे। अब पहली वाली इक्वेशन को थोड़ा सा आप सॉल्व करो तो y की वैल्यू यहाँ से देखो सिक्स उधर चला जाएगा, सिक्स माइनस टू एक्स आ जाएगा, तो y equal six minus two x आ गया। अब x की वैल्यू यहाँ से अपने से कुछ भी मान सकते हैं, जीरो रख देते हैं चलो, तो y हमारा क्या आ जाएगा? सिक्स आ जाएगा। अगर x की वैल्यू हम थ्री रख दें, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स माइनस सिक्स आपका ये जीरो आ जाएगा। अपने से कुछ भी मान सकते हैं, तो जो मर्जी है हमने रख दिया। इसी तरह दूसरी वाली इक्वेशन के लिए टेबल बनाएंगे तो यहाँ हमने x लिख दिया। अब दूसरी इक्वेशन को सॉल्व करके y की वैल्यू निकाल लो, यानी रिलेशन बना लो। तो देखो ये माइनस का टू वाई राइट साइड चला जाएगा तो फोर एक्स माइनस एक्स हो जाएगा, यानी कहने का मतलब ये है कि four x minus four equal to y हो गया। पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर दोगे तो y equal to x minus two आ जाएगा, तो ये टू एक्स माइनस टू आ गया। अब x की वैल्यू अगर हम वन रख दें तो देख रहे हो y की वैल्यू जीरो आ जाएगी। अगर x की वैल्यू टू रख दें या चलो थ्री रख देते हैं, अपनी मर्जी कुछ भी रख सकते हैं, तो थ्री टू सिक्स माइनस टू आपका ये फोर आ जाएगा। x की वैल्यू हम जीरो भी रख सकते थे तो y की वैल्यू उस केस में क्या आती? माइनस टू आती। अब मुझे लगा कि चलो निगेटिव साइड नहीं जाते हैं, वैल्यूज़ को पॉजिटिव ही रखते हैं, तो इस तरह से मैंने मान लिया। आप निगेटिव मान सकते हो, कोई उससे प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हमारे कोऑर्डिनेट्स आ गए। अब इससे हम ग्राफ प्लॉट करते हैं। अब पहली वाली इक्वेशन से जो कोऑर्डिनेट थे वो जीरो कॉमा सिक्स और थ्री कॉमा जीरो आ रहे थे। एक्स पे जीरो चलना है, वाई पे सिक्स चलना है, ये हमारा आ गया zero comma six, three comma zero, x पे थ्री चलो, वाई पे बिल्कुल ना चलो, ये आ गया हमारा।
थ्री कॉमा ज़ीरो, दूसरी वाली इक्वेशन से वन कॉमा ज़ीरो और थ्री कॉमा फोर आया है। एक्स पे वन चलना है, वाई पे बिल्कुल नहीं चलना है, ये आ गया हमारा वन कॉमा ज़ीरो, एक्स पे थ्री वाई पे फोर, ये आ गया हमारा थ्री कॉमा फोर। तो पहली वाली इक्वेशन के जो दोनों पॉइंट है उसको कनेक्ट कर लेते हैं। ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली, इसी तरह से इन दोनों को भी कनेक्ट कर देंगे। अब देखो दोनों लाइन एक दूसरे को कहाँ पर इंटरसेक्ट कर रही है, कहाँ पर कट कर रही हैं, तो आपको दिखेगा ये वाला पॉइंट, ये वो पॉइंट है जहाँ दोनों कट कर रही हैं। तो ये पॉइंट कौन सा है, नीचे की तरफ देखोगे एक्स की वैल्यू मिल जाएगी टू है, इधर साइड देखोगे तो आपको वाई की वैल्यू मिल जाएगी, ये भी टू है, यानी ये जो पॉइंट है वो आपका है टू कॉमा टू। तो टू कॉमा टू यही हमारा सोल्यूशन है। अब यहाँ पर आप लिखोगे solution are x equal to two and y equal to two. तो ये सोल्यूशन आ गया, एक्स की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू टू। तो ये थर्ड वाला पार्ट हमारा हो गया। अब फोर्थ वाला पार्ट कर लेते हैं। Two x minus two y minus two equal to zero, एक इक्वेशन ये है। दूसरी है four x minus four y minus five equal to zero. Ratios निकाल लेते हैं। A one by A two आपका वन बाई टू आएगा, B one by B two आपका ये भी वन बाई टू आ रहा है, और C one by C two ये आपका टू बाई फाइव आएगा। यहाँ से आप देख सकते हो A one by A two तो बराबर है B one by B two के, लेकिन C one by C two के बराबर ये दोनों नहीं है। ये किसकी कंडीशन है? पैरेलल की। Therefore lines are parallel, hence the equations are inconsistent. तो इक्वेशन इनकंसिस्टेंट आ गई, इसीलिए हमको ग्राफ बनाने की जरूरत नहीं, सिर्फ कंसिस्टेंट के केस में ही ग्राफ बनाना था हमको। तो क्वेश्चन नंबर फोर हमारा हो गया। और भी क्वेश्चन के सोल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.